नमस्कार, sainik school दो हज़ार बीस का क्वेश्चन है, INTELLIGENCE TEST है। इसके पहले हमने दो वीडियो बना चुके हैं, मैथमेटिक्स सेकंड वीडियो है GK का, ये थर्ड वीडियो है INTELLIGENCE TEST का। आइए इसको सॉल्व करते हैं। तो हम इसमें देखते हैं, इसमें टोटल पच्चीस क्वेश्चन INTELLIGENCE TEST से पूछा जाता है और each question carries two marks, तो टोटल पचास मार्क्स का ये INTELLIGENCE TEST होता है। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, if cattle is related to herd then sheep is related to. तो कैटल के ग्रुप को क्या बोलते हैं हम? हर्ड बोलते हैं। उसी तरह से शिप के ग्रुप को बोलते हैं हम फ्लॉक। तो हमारा आंसर हो जाएगा फ्लॉक। उसके बाद क्वेश्चन है, choose the alternative that has the same relationship to nine as seven has with fifty six. तो सेवन का जो रिलेशन फिफ्टी सिक्स के साथ है, उसी तरह से नाइन का रिलेशन किसके साथ होगा ये बताना है। तो सेवन सेवन को फिफ्टी सिक्स कैसे है, सेवन में एट से अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स। तो उसी तरह से नाइन में अगर एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होगा, नाइन एट जा सेवेंटी टू। तो इसका आंसर हो जाएगा सेवेंटी टू। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, choose the alternative that will continue the number series below. Five, eleven, seventeen and twenty three है। तो इस सीरीज में हम देखते हैं कि फाइव में कितना प्लस करेंगे तो इलेवन आएगा। तो फाइव में सिक्स अगर प्लस करते हैं तो इलेवन आता है। उसी तरह से इलेवन में अगर प्लस सिक्स ऐड करेंगे तो सेवनटीन आएगा। फिर सेवनटीन में प्लस सिक्स ऐड करेंगे तो ट्वेंटी थ्री आएगा। तो नेक्स्ट सीरीज में भी प्लस सिक्स अगर हम ऐड करते हैं ट्वेंटी थ्री में तो हमारा वैल्यू कितना होगा, ट्वेंटी नाइन। तो हमारा आंसर हो जाएगा twenty nine. Okay, next question देखते हैं। If you fold the transparent paper along the dotted line in figure X, which alternative figure from A, B, C and D would you get? तो ये फिगर है, जैसा कि हम देख रहे हैं फिगर है। अगर इस फिगर को डॉटेड लाइन बीच से अगर फोल्ड करते हैं तो फोल्ड करते हैं तो आप देखेंगे कि ये जो फिगर है, ये लाइन है, ये रिवर्स बन जाएगा। ये लाइन कुछ इस तरह से बनेगा यहाँ पे। तो ये इस वाला पिक्चर अगर हम देखेंगे तो हमारा डी में आता है ये पिक्चर, तो इसका आंसर हो जाएगा डी।
Next, choose the word which is least like the other words in the group. Bake, peel, fry and roast. जो वर्ड है बेक है, फ्राई है, रोस्ट है, ये सारे में क्या होता है, हम कुकिंग से जुड़ा हुआ है, इसमें सब कुक करते हैं। बट पिल, पिल कुकिंग से इसका कोई कंसर्न नहीं है, इसका छिलका निकालने को बोलते हैं पिल। तो ये ऑप्शन सभी से मैच नहीं खाता, तो इसका आंसर पिल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which of the following diagrams indicate the best relation between India, Haryana and world. तो वर्ल्ड के अंदर क्या है, इंडिया है, एंड इंडिया के अंदर हरियाणा एक स्टेट है। तो अगर इसे हम डायग्राम्स में इंडिकेट करना हो तो हमारा बेस्ट रिलेशन हो जाएगा ये आंसर डी, क्योंकि ये सबसे छोटा जो सर्कल है वो इंडिकेट करेगा हरियाणा, उसके बाद जो सर्कल है वो इंडिकेट करेगा इंडिया, और उसके बाद वाला जो सर्कल है वो इंडिकेट करेगा world. Okay, next, choose the word which is least like the other words in the group. Virgo, Pisces, Cancer and Orion. Orion words है ये तीनों से डिफरेंट है, ये तीन है वो राशि का नाम है, बट ये राशि का नाम नहीं है। If a statement is coded as T N E M E T A T S, then political will be coded as. तो स्टेटमेंट को अगर हम T N E M E T A T S लिखते हैं तो पॉलिटिकल को उस लैंग्वेज में क्या लिखेंगे, यही क्वेश्चन है। तो हम देखते हैं कि स्टेटमेंट का रिवर्स साइड में लिखा हुआ है, अगर स्टेटमेंट को राइट से लेफ्ट की तरफ जाएंगे तो S T A T E M E N T लिखा हुआ है स्टेटमेंट। तो इस तरह पॉलिटिकल को अगर रिवर्स करेंगे तो L A C I T I L O P होगा, L A C I T I L O P, ये हमारा आंसर हो जाएगा। ओके, उसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, figure X is embedded in any one of the four alternative, figure A, B, C और D. Find the alternative which contains figure X as its part. इस फिगर को देखते हुए इस वाले में देखेंगे कि ये पिक्चर में एक्स, इस पिक्चर के अंदर एक्स कहाँ पे है, तो ये पिक्चर के अंदर एक्स इस फिगर में दिखता है, आंसर डी में, क्योंकि ये जो फिगर है ये ये फिगर तो आ गया और इसके अंदर जब कट करेंगे तो एक्स बन जाता है यहाँ पे, ठीक है, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा D.
Next question क्या है कि if A means add, A means add, B means subtract, B means subtract, तो बी तो यहाँ पे लिखा नहीं है। C means multiply, C means multiply and D means divide, D means divide. Then what would be the answer of the equation? तो fifteen divided by five multiply two plus three. तो सबसे पहले हम division multiply division and plus है, तो सबसे पहले हम मल्टीप्लाई डिवीजन का करेंगे। तो फाइव में से फिफ्टीन में से फाइव डिवाइड होगा तो वैल्यू इसका आएगा three, three into two plus three, three two जा सिक्स प्लस थ्री, तो आंसर इसका नाइन होगा। उसके बाद क्वेश्चन है five men A B C D and E read a newspaper, the one who reads first gives it to C, the one who reads last had taken from A, E was not the first or last to read. There were two readers between B and A who read the newspaper last. Reasoning question है, इसमें आ, इसमें हम देखते हैं कि option A B C D and E है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि the one who reads first gives it to C, मतलब फर्स्ट सी को दे रहा है, ठीक है। The one who reads last had taken from A, A से एक लास्ट ले रहा है, इसका भी नहीं लिखा हुआ है एक किसको दे रहा है, बट इसके बीच में कोई एक बंदा है, एक स्टार्टिंग में है एक लास्ट में है। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हम सोल्व करते हैं। E was not the first और लास्ट टू रीड, तो बीच में तो केवल ई का एक ही पोजीशन बनता है, तो ई यहाँ पे हो जाएगा। Okay, there were two readers between B and A, तो ए का पोजीशन तो ऑलरेडी आपके पास फिक्स है, तो बी यहाँ पे हो नहीं सकता क्योंकि ए एंड बी के बीच में टू रीडर्स है, तो यहाँ हम बी डालेंगे तो ए एंड बी के बीच में टू रीडर्स आ गया, सी एंड ई। एंड उसके बाद है who read the newspaper last, तो लास्ट में कौन बचता है, ए बी सी डी बचता है, तो हमारा आंसर हो जाएगा डी, जो कि who read the newspaper last, D read the newspaper last. Now next question है choose the alternative that has the same relationship to sixteen as twelve has with one sixty eight.
Twelve का रिलेशन वन सिक्सटी एट का, ट्वेल्व कितना जा वन सिक्सटी एट होता है, तो ट्वेल्व एंड फोर्टीन जा, ट्वेल्व फोर्टीन जा होता है वन सिक्सटी एट। ट्वेल्व को फोर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन सिक्सटी एट आएगा। तो उसी तरह से सिक्सटीन के रिलेशन में अगर सिक्सटीन को भी फोर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना वैल्यू आएगा, टू टू फोर आएगा। तो हमारा आंसर हो जाएगा two two four. You told the transparent paper along the dotted line figure X, which alternative figure would you get? ये पिक्चर है, अगर फोल्डेड लाइन में हम पेपर को दूसरे तरफ फोल्ड कर देते हैं, इस पेपर को इधर की तरफ फोल्ड करेंगे तो हमारा फिगर बनेगा, वो ये डॉटेड लाइन है, ये सेंटर में आ जाएगा एंड ये लाइन दिखेगा, ये लाइन दिखेगा और ये सेंटर में आ जाएगा यहाँ पे। तो देखते हैं कि इसमें कौन, इसमें डी ऑप्शन डी ऑप्शन है वो इससे एक्यूरेट मैच आएगा। पेपर को अगर हम फोल्ड करते हैं तो ये वाला शेप बनेगा। Okay, now if in a certain code diff is written as three five eight seven and file is written as seven four six five, then ideal will be written as. तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इसमें डी ई एफ का वैल्यू ऑलरेडी दे दिया हुआ है three five eight seven, file का वैल्यू दे रखा है seven four six five, then ideal. तो आइडियल में देखेंगे सबसे पहले आई है, प्लेस कितना है फोर है, डी डी का वैल्यू थ्री है फोर थ्री, फिर ई ई सेकेंड नंबर पे है तो five, then A ए है थर्ड नंबर पे एट, एंड एल लास्ट तो ये थर्ड है एफ I L E, तो एल का वैल्यू यहाँ पे कितना है सिक्स। तो हमारा आंसर हो जाएगा four three five eight six, four three five eight six, B में ऑप्शन है तो बी आंसर इसका हो जाएगा। Next, choose the word which is least like the other words in the group. Plastic, wool, paper, wood. तो फॉरेस्ट से आपको मिलता है वूल मिलता है, पेपर मिलता है, वुड मिलता है, बट प्लास्टिक नहीं मिलती, तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा प्लास्टिक। के बाद क्या है, if we arrange the given words in alphabetical order which word would come at the last place, choose the correct alternative. ये चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें अगर अल्फाबेटिकल ऑर्डर में हम अरेंज करेंगे तो सबसे पहले आर तो सभी में कॉमन है तो आर हो जाएगा। उसके बाद ओ है, यहाँ पे ओ है, यहाँ पे ए ई ई, तो सबसे लास्ट में ओ आता है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा रबर। Then next देखते हैं, choose the alternative that will continue the number series below. Eleven, thirteen, seventeen, nineteen, twenty three, twenty five. तो नेक्स्ट नंबर क्या होगा देखते हैं। इलेवन में प्लस टू ऐड करेंगे तो थर्टीन बनता है, थर्टीन में प्लस फोर ऐड करेंगे तो सेवनटीन आएगा, फिर सेवनटीन में प्लस टू ऐड करेंगे तो नाइनटीन, नाइनटीन में फिर प्लस फोर ऐड करते हैं तो ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री में टू ऐड करेंगे तो ट्वेंटी फाइव। तो देखते हैं सीरीज में टू, एक बार टू ऐड हुआ है, फिर फोर ऐड हुआ है, फिर टू ऐड हुआ है, फिर फोर ऐड हुआ है, फिर टू ऐड हुआ है, तो उसके बाद फोर ऐड होगा, तो फोर ऐड होगा तो twenty five plus four twenty nine, हमारा ऑप्शन हो जाएगा ट्वेंटी नाइन। उसके बाद है choose the correct alternative that has the same relation to B M J as H S Y is to E P V. इसमें हिंदी में तो अलग क्वेश्चन दे रखा है, इंग्लिश में अलग क्वेश्चन दे रखा है, बट हम हिंदी को लेकर चलेंगे कौन सा सही है कौन सा गलत है। एनीवे anyway, अगर उस विकल्प को चुने जिसका वही संबंध बी एम जे से है जो संबंध एच एस वाई और ई पी वी का है। बेटर है कि अगर इस प्रोपोर्शन को देखेंगे तो ई पी वी का दिया हुआ है कि E P V H S Y के रेशियो में है, तो बी एम जे का रेशियो क्या होगा। तो यहाँ पे देखेंगे कि ई की जगह पे एच दिया हुआ है, तो E F G means plus two करेंगे, ई के प्लस टू करेंगे तो एच आता है। ई एंड एच के बीच में केवल दो वर्ड्स है, ई एफ जी। उसी तरह पी एंड एस के बीच में भी दो वर्ड्स है, पी क्यू आर वी के और वाई के बीच में भी दो का गैप है। तो उसी तरह से बी एम जे के बाद दो दो के गैप में डालेंगे अगर हम, तो बी के बाद क्या आएगा, सी डी ई आएगा। ओके, उसी तरह से एम एन ओ पी आएगा and J K L M, तो ई पी एम आएगा। तो हमारा आंसर हो जाएगा ई पी एम। उसके बाद क्वेश्चन है which of the following diagram indicate the best relation between flower, lotus and rose. तो flower, lotus and rose, lotus and rose दोनों क्या है, फ्लावर है, तो एक फ्लावर के सर्कल के अंदर आ जाएगा लोटस एंड रोज, दोनों सेपरेट सेपरेट फ्लावर है, तो इसका बेटर ऑप्शन हो जाएगा ए, कि ये जो इंडिकेट कर रहा है आउटर सर्कल वो फ्लावर एंड फ्लावर के अंदर एक लोटस है एंड एक रोज है।
Choose the alternative that has the same relationship to eleven as forty nine has with seven. यहाँ seven and forty nine, seven का जो रिलेशन फोर्टी नाइन के साथ है, इलेवन का किसके साथ हुआ, तो सेवन का स्क्वायर निकालेंगे तो सेवन स्क्वायर निकालेंगे फोर्टी नाइन, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, इस तरह से इलेवन इलेवन जा कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी वन, ऑप्शन हो जाएगा इसका answer. Now next question, which choose the word which is least like the other words in the group, green, pink, indigo, violet. तो green, pink, indigo, violet, green, indigo and violet, ये तीनों कलर है, इंद्रधनुष का कलर है, बट पिंक कलर नहीं है, तो ये ऑप्शन हो जाएगा। X is the brother of the son of Y son, how is X related to Y. तो X is brother of son of Y son, X Y का ब्रदर, Y का जो सन है वो X का ब्रदर है यहाँ पे। तो बोल रहा है कि X and Y का क्या रिलेशन होगा, तो X and Y का रिलेशन हो जाएगा कजन का। Okay, area of rectangle is forty eight metre square, if the length is six metre then breadth, as you know that area of rectangle length into breadth, तो length is already given six metre, तो ब्रेथ कितना होगा six into eight, total value कितना फोर्टी एट, तो एट हो जाएगा, तो ब्रेथ हमारा हो जाएगा eight metre. Now a priest told the devotee the temple bell is rung at regular interval of forty five minutes. The last bell was rung at five minutes ago. The next bell is due to be rung at seven forty-five A M. At what time did the priest give the information to the devotee? इसमें क्या बोल रहा है कि नेक्स्ट नेक्स्ट बेल जो रंग होगा वो seven is to forty five A M में होगा, और एवरी फोर्टी फाइव मिनट्स के बाद हमारा बेल रिंग करता है। तो इसके पहले जब फोर्टी फाइव मिनट्स के बाद बजता है तो सेवन फोर्टी फाइव टाइम है, तो एक इसके पहले जो बेल बजा होगा वो सेवन ए एम में बजा होगा। ओके, अभी उसके बाद क्या बोल रहा है कि the last bell was rung five minutes ago, पांच मिनट पहले बेल बजा है, ठीक है। The next bell the last bell was rung five minutes ago, तो सेवन जीरो फाइव में मैसेज वो कर रहा है, मैसेज दे रहा है, क्योंकि सेवन जीरो फाइव से सेवन ओ क्लॉक में तो ऑलरेडी बेल बजा है, तो सेवन जीरो फाइव इसका आंसर हो जाएगा। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन है, क्या है, if in a certain code M B S is coded as O D U then B R L will be coded as। तो M की जगह पे O लिखा हुआ है, B की जगह पे D लिखा हुआ है और S की जगह पे U लिखा हुआ है। तो M gap कितने का है, प्लस वन का गैप है, M N के बाद O आता है, फिर B, B के बाद C और C के बाद फिर D, तो यहाँ भी प्लस वन का गैप हो गया, एंड S T U यहाँ भी प्लस वन का गैप हो गया। उसी तरह से हम B R L, B R L में प्लस वन का गैप लिखेंगे तो बी सी एंड डी हो जाएगा, बी की जगह डी हो जाएगा, आर की जगह टी हो जाएगा एंड एल की जगह क्या होगा, एन, तो हमारा आंसर हो जाएगा डी टी एन। तो INTELLIGENCE TEST यहीं पे कंप्लीट होता है। Total twenty five questions, fifty marks. तो आज का वीडियो मैं यहीं पे ख़त्म करता हूँ। इसके पहले आप दो वीडियो में देख हमारा मैथ का सॉल्यूशन दिया हुआ है, उसको आप देख सकते हैं। ओके, जय हिंद।